Gujarat के चुनाव में BJP के पोस्टर बॉय नरेंद्र मोदी ने Gujarat में सबसे शीर्ष पद पर काबिज होने के बाद देश में भी सबसे अहम पद पर काबिज हुए, यानी कि प्रधानमंत्री बने। पर 2002 के Gujarat Riots में जो पोस्टर बॉय थे, उन दोनों में से एक Ashok Parmar की आज क्या हालत है वो हम आपको बताएंगे। हम इस समय मौजूद हैं अहमदाबाद में और आप देख सकते हैं ये है BJP का अहमदाबाद के उम्मीदवार का कार्यालय और इसके ठीक बगल में Ashok Parmar उर्फ अशोक मोची हैं, जो कि 2002 के Gujarat Riots में एक तरह से पोस्टर बॉय बनकर सामने आए थे। इनकी जो फोटो थी वो वायरल हो गई थी और लोग जो हैं वो बार बार इनकी और कुतुबुद्दीन की फोटोज़ को देखते थे। आज Ashok Parmar आप देख सकते हैं यहाँ पर मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे और जानना चाहेंगे उस समय के बारे में, 2002 के बारे में और आज की Gujarat की राजनीति के बारे में क्या कुछ बदला है और क्या कुछ अब भी वैसा ही है। अशोक जी, Aaj Tak से बात करने के लिए तैयार होने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
आप भी हमारे जैसे गरीब के पास क्या आते हो, इसके लिए आपको भी धन्यवाद। बाकी ऐसे तो Gujarat में हमारे पास कोई आता नहीं है हमारे कस्टमर के सिवा, ठीक है।
अशोक जी, वो जो समय था जब आपका चेहरा और आपकी वो तस्वीर आग की तरह फैल गई थी, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? क्यों आपका जो चेहरा है इतनी प्रोमिनेंटली सब जगह, यानी कि सब अखबारों में या हर मीडिया ऑर्गेनाइजेशन के पास पहुंचा और आपका नाम जो है वो इस तरह से सामने आया कि एक आक्रामक चेहरे के तौर पर, एक तरफ आपका चेहरा था तो दूसरी तरफ कुतुबुद्दीन का चेहरा था, रोता हुआ चेहरा, और आपका चेहरा जो बेहद आक्रामक, सर पर आपने आ, अपने जो है वो आ, कपड़ा बांधा हुआ था और एक तरह से बेहद अग्रेसिव चेहरा आपका सामने आया था।
अब 2002 में Gujarat में क्या हुआ ये तो पूरी दुनिया को मालूम ही है, लेकिन उस टाइम में हमारे इलाके में भी उसी टाइम का उस टाइप का ही माहौल था। हमारा जो इलाका है हिंदू मुस्लिम मिक्स इलाका है और उस टाइम पे यहाँ भी दंगे शुरू हो गए थे, ठीक है। तो यहाँ कौन हिंदू कौन मुस्लिम वो मालूम नहीं पड़े। और मेरी उस टाइम की जो परिस्थिति थी ना, जो हालात थे, उसकी वजह से मैंने यहाँ से हमारे यहाँ बहुत कपड़े पड़े रहते ऐसे, तो उसमें से एक कपड़ा लेके अपनी सर पे लगा दिया था, जैसे कि मेरी हिंदू की पहचान हो जाए, क्योंकि हमारा पूरा मॉब इस सड़क पर आ गया था वो टाइम पे।
पर उस आ, फोटो में आपके दोनों हाथ ऊपर हैं और आपका जो चेहरा है वो बेहद आक्रामक है। आप कहाँ जा रहे थे, क्या कर रहे थे?
अब हमारे इलाके में दंगा हो गया, ज़्यादा दंगा हो गया, नुकसान हो गया, पब्लिक बिखर गई, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगा कि अब पुलिस आएगी तो मुझे पकड़ेगी शायद, क्योंकि 2000 में मैंने घर छोड़ दिया था हमारे प्रॉब्लम की वजह से, और मैं इधर ही सोता था वो टाइम पे, सड़क पर ही, होटलों में खाता था, होटलों में चाय पीता।
क्या उम्र थी तब आपकी?
वो टाइम की मेरी 27 साल की उम्र थी मैं ऐसा।
और यहाँ दंगा नुकसान हुआ, सब हो गया, पब्लिक बिखर गई, पुलिस आई, तो मैं भी अपने घर की ओर जाने लगा, ठीक है। और रास्ते में जो हमारा घर है वहाँ एक चौराहा पड़ता है, वो भी हिंदू मुस्लिम बस्ती है, और वहाँ सड़क पर छोटी मोटी दुकानें भी थी मुसलमानों की, तो वहाँ भी थोड़ा मोब आया था, हज़ार दो हज़ार जैसा, और वो भी मुसलमानों की दुकानें तोड़ रहे थे। फिर जो मॉब सड़क पर से आता जाता था ना, वो मेरे सर पे पट्टी लगी हुई थी, तो वो क्या समझता था कि BJP का कोई लीडर होगा, बजरंग दल का कोई वो सैनिक होगा। तो आते जाते जो मैं सड़क वहाँ चार रास्ते पे खड़ा था ना, तो जय श्री राम जय श्री राम ऐसे नारे लगाते जाते थे।
आप उनके साथ हो गए थे?
नहीं, मैं उनके साथ ही था। मैं चार रास्ता पे जो चौराहा है ना वहाँ खड़ा रहा था, बीच में सर्कल है, और सड़क पर से जब मॉब आता जाता था, जिस तरह भी यहाँ बैठा हूँ, सड़क पर से कोई आता जाता मेरे को बुलाता अशोक भाई, तो मैं भी सामने हाथ दिखाता हूँ, इस तरह का था माहौल। तो पब्लिक जो मॉब है ना सड़क पर आती जाती थी, जय श्री राम जय श्री राम के नारे लगाती थी, तो मैं भी सामने उनको जवाब देता था जय श्री राम। और ये हमारा सब कुछ चल रहा था। तो दो चार लड़के आए जवान, और एक वो मुझे लोहे का जो रोड जैसा दिखता है ना, वो मुझे दिया, क्या चलो हमारे साथ चलो। मैंने बोला भाई तुम जाओ मैं आ रहा हूँ, ऐसा मैंने जवाब दिया। वो आगे निकल गए सब सड़क पर। फिर ये सब हमारा चल रहा था, मैं वो रोड ले हाथ में लेकर उसी सड़क पे खड़ा रहा, चार रास्ता है, उसी टाइप एक पत्रकार आ गया, तो उसको भी वही लगा कि बजरंग दल वाला लगता है या BJP वीएचपी से जुड़ा हुआ कोई लीडर लगता है इस इलाके का। तो उस घटना के बारे में मैं मुझे पूछा जो गुजरात में हादसा हुआ था, ऐसा।
तब आपकी फोटो ली गई?
फोटो उसी जगह की है जहाँ मैं खड़ा था, वो भी जगह अगर आपको देखनी है तो मैं जगह भी आपको दिखाऊंगा कि जगह यहाँ से थोड़ी दूर है, मेरे घर के चार रास्ते ही है, ठीक है। वो घटना के बारे में पूछा, उस घटना के बारे में मुझे जो बोला था वो मैंने दिया। और उस टाइम का माहौल क्या था कि जो सब हुआ था ना, उसकी वजह से मेरे को गुस्सा बहुत आ गया था, क्योंकि हम जैसे ये गरीब है ना, रोज कमा कर रोज खाने वाले होते हैं, क्या बराबर है। तो ऐसे हादसे में क्या होता है कि हमारे जैसे कोई नुकसान होता है, धंधा बंद बंद रहता है, पैसा होवे ना होवे तो जिसे जिसके पास मांगना पड़ता है, ऐसा है। और मुझे घर जाने की कोई वो नहीं थी वो टाइम पे, लेकिन ये सब हुआ तो मुझे घर वापस जाना पड़ा था, क्योंकि मैंने घर छोड़ दिया जाता भाई के साथ।
तो आपके अंदर इस बात का गुस्सा था?
हाँ, इस बात का गुस्सा था कि इसकी वजह से अब मुझे घर भी जाना है वापस।
वो गुस्सा जो आपके चेहरे पे था वो
तो उस टाइम पे मैंने जो पत्रकार थे ना आपके जैसे, वो जो जवाब दिए थे सवाल जवाब, वो बहुत गुस्से में दिए थे। तो उन्होंने बोला वो पत्रकार ने कि भाई आप साहब में जो गुस्सा है बराबर है, वो पब्लिक में भी उतना गुस्सा है, तो आप अपना गुस्सा और आक्रोश दिखाओ बोले। मैं कहा आपकी तस्वीर चाहिए, तो मैं बोला ठीक है भाई। तो मेरे हाथ में रोड था, मैं उसी जगह खड़ा खड़ा ऐसे दो हाथ करके गुस्सा दिखाया ऐसा।
पर ये बताएं कि BJP कहती है कि 2002 के बाद से गुजरात में कोई बड़ा दंगा नहीं हुआ, जो है शांति बनी हुई है, पीस है।
आपका क्या कहना है इसके बारे में? वो कहती है कि नरेंद्र मोदी के शासन में पहले और अब भी Gujarat में BJP के शासन के दौरान कोई दंगा नहीं हुआ बड़ा। 2002 के बाद
अब उसमें तो ऐसा है ना भाई साहब कि 2002 में दोनों कौमों का बहुत नुकसान हुआ है, मुसलमानों का भी हुआ ना हिंदू का भी हुआ है।
आप मानते हैं?
मैंने देखा है, मानता नहीं हूँ, देखा है मैंने हमारे इलाकों में, दूसरी जगह मैंने सब जगह देखा है कि लोगों का किस तरह का नुकसान होता है। हिंदू का भी हुआ था, मुसलमान का भी हुआ था, किसी का कम तो किसी का ज़्यादा, लेकिन हुआ था सबका नुकसान।
सर, उन जख्मों से Gujarat उबर गया है क्या अब?
उन जख्मों से तो Gujarat उभर चुका है, लेकिन जो पॉलिटिक्स की राजनीति करते ना, ठीक है, हिंदुत्व की राजनीति है, जातिवादी राजनीति है, वो लोग ये कभी उभरने नहीं देते हैं। बाकी यहाँ की जनता तो उस जख्मों को कब की भूल चुकी है, ऐसा है, और अपने पहले की तरह जी रही है, हिंदू मुस्लिम सब मिलके जी रहे हैं, ऐसा।
और जो BJP विकास की बात करती है, कहती है कि विकास हुआ है, आ, कहीं कोई दंगे नहीं हुए, महिलाएं बाहर निकल सकती हैं रात को, पीसफुल जगह बन गई है Gujarat और अहमदाबाद में काफ़ी विकास हुआ है, सूरत, राजकोट, इसके बारे में क्या कहना है?
अब जो मोदी जी जो कहते हैं ना, उसका तो ऐसा है कि Gujarat की जो ज़्यादातर जनता है तो संस्कारी है, वो कभी औरतों की छेड़ती नहीं करती है, वो रात को आधी रात को भी सड़क पर घूम, उसकी कोई छेड़ती नहीं करेगा। वो तो पहले से ही है, पहले से ही है।
BJP जब नहीं थी, पहले से ही है,
मेरी पचास मेरी पचास में दो कम उम्र है, ये मैं बचपन से देखता आया हूँ, ऐसा है।
जब BJP यहाँ पे शासन में नहीं थी तब भी।
लेकिन फिर क्या है, विकास की बात करते हैं, मोदी जी कहते हैं कि विकास करते हैं, बराबर। तो अंग्रेजों के भी रात में विकास हुआ है ना, अंग्रेजों ने भी भारत का कितना विकास किया है, एजुकेशन में बड़ी बड़ी दिल्ली की संसद बना दी थी, वो भी तो विकास ही था ना। उसके पहले मुगलों के भी रात में तो विकास हुआ है ना, ताजमहल बना दिया था, कुतुब मीनार बना दिया। विकास तो किसी के भी राज में, Congress के राज में भी हुआ है भाई, मोदी के राज में हुआ ऐसा नहीं है, सबके साथ हुआ है। लेकिन मोदी के राज में दो चीज का ज्यादा विकास हुआ है, एक कौमवाद का, एक जातिवाद का। समझे बात में?
कौमवाद से आपका मतलब है कि जो अलग अलग धर्म है उनमें।
नहीं, मोदी जी ने, BJP ने जो Gujarat में हिंदुत्व का प्रयोग किया ना, वो सफल रहा, तो आज सब पार्टी कौमवादी और जातिवादी राजनीति पे आ गई है।
अच्छा, आपको आपका कहना है कि सबसे पहले मोदी जी ने यहाँ पर इसका इस्तेमाल किया था, वो इसको क्या एज आ एज आ क्या प्रयोग किया था आपका मतलब?
हाँ, मतलब कि हमारे देश पहले तो मैंने Congress का भी शासन देखा है, तो Congress क्या थी कि यहाँ मुस्लिमों की बहुत तरफदारी करती, वो जो बोलते हैं ना तुष्टिकरण, ऐसा यहाँ बहुत करती थी वोट बैंक की राजनीति के लिए, ठीक है। तो उसके टाइम पे भी छोटे बड़े दंगे हो रहे थे जो हमारे अहमदाबाद पूरते रहते थे इलाके वार, तो उससे भी सबका नुकसान होता था, ऐसा है। मतलब कि जो गैर कानूनी धंधे करने वाले लोग थे ना, आम जनता दंगा नहीं करती, गैर कानूनी धंधा करने वाले शराब ऐसे लोग हैं ना, सरकार को ब्लैकमेल करते हैं, Congress की सरकार को, वोट बैंक की राजनीति की वजह।
तो 2002 के बाद तो कोई दंगा नहीं हुआ फिर बड़ा
हाँ, तो उसके बोलते बोलता हूँ कि 2000 के दंगों में हिंदू और मुसलमानों का जो नुकसान हुआ, तो यहाँ के हिंदू और मुसलमानों में समझदारी आई है। और उसके बाद में जो पॉलिटिक्स चला है ना, तो उसकी वजह भी पब्लिक समझ गई कि भाई दंगों में हमारा कोई फायदा नहीं है,
फायदा किसी का होता है क्या?
दंगों में आम जनता का कोई फायदा नहीं होता है, चाहे वो हिंदू का हो या मुसलमान, किसी का फायदा नहीं, सबका नुकसान है।
किसी का भी किसी का फायदा नहीं होता।
किसी का भी नहीं होता, किसी का नहीं, पॉलिटिकल पार्टियों का फायदा होता है, ऐसा है।
ये बताएं कि Gujarat में चुनाव होने वाले हैं, बार बार BJP कहती है कि 27 साल में Gujarat ने बहुत प्रगति की है। जब 2002 के दंगे हुए थे तब आप 27 साल के थे, आज आप सैंतालीस साल के हैं, तो आपने 20 साल में क्या देखा है ये बताएं।
मैंने बोला तो सही भाई कि मैंने 20 साल में कौमवाद और जातिवादी, जब तक मोदी
विकास नहीं देखा आपने? विकास BJP जो कहती है,
विकास, मेरी तस्वीर तो आपको मालूम है ना कि पूरे देश दुनिया में चैनलों में दिखाई गई है, मेरा विकास हुआ है, बोलो।
आप तब भी यहीं बैठते थे।
हाँ, मैं 30 साल से बैठा हूँ, ये खड़े सबको पूछा मैं कितने साल से बैठा हूँ भाई यहाँ, है कितने साल से यहाँ बैठा हूँ मैं, मेरा विकास हुआ? महंगाई कितनी है आज बोलो, महंगाई कितनी है, बेरोजगारी कितनी है, हमारा गरीबों का जीना मुश्किल हो गया कि नहीं हो गया है? विकास किसका हुआ है मेरे भाई? अदानी अंबानी का हुआ है, जो कौमवादी नेता है उनका विकास हुआ है, जो जातिवादी है उनका विकास हुआ है। ये हमारा गरीब इलाका है, इनको पूछो कि घर चलाना कितना मुश्किल हो चुका है अभी, सब चीज महंगी कर दी है, एजुकेशन महंगा कर दिया है, हर चीज महंगी हो चुकी है।
तो आम आदमी पार्टी कहती है कि वो यहाँ पर आएगी तो परिवर्तन लाएगी, यहाँ पर अच्छी शिक्षा लाएगी, अच्छे स्वास्थ्य व्यवस्थाएं लाएगी। उसके अलावा भी वो कहती है कि महंगाई जो है यहाँ पर कम करेगी। क्या यहाँ पर लोगों के बीच ऐसी सोच है कि किसी और को चांस देने की बात करती है क्या यहाँ पे लोग?
अब वो तो Gujarat की जनता पे जाता है, मेरे अकेले पे नहीं जाता है। ऐसा तो कहने कि मैं आ,
आपको क्या लगता है यहाँ पे परिवर्तन 2022 में होगा? आपको लगता है क्या?
देखो हम आम जनता है, हम ठीक है, सरकार कोई भी आवे, BJP आवे, आम आदमी पार्टी आवे, लेकिन गरीबों को महंगाई कम करे ताकि गरीबों की जिंदगी अच्छी बने।
पर 27 साल में महंगाई अगर अभी भी यहाँ पर है तो किसको आप इसके लिए जिम्मेदार मानते हो ये बताओ? केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार है, यहाँ पर BJP की सत्ता है, तो महंगाई के लिए जिम्मेदार कौन है?
महंगाई के लिए सरकार जिम्मेदार है और बड़े-बड़े जो होते हैं ना व्यापारी, वो जिम्मेदार है, ऐसा है। आम जनता नहीं है जवाबदार महंगाई के लिए, ऐसा है।
तो गरीब और गरीब हुआ है, अमीर और अमीर हुआ है, ऐसा कह रहे हैं।
हाँ, आज हमारे देश में दो भारत बन चुका है, एक पुराना भारत जो आज़ादी के पहले जी रहा था इस तरह का, आज मैं भी उसी तरह जी रहा हूँ, और एक नया भारत जो अदानी अंबानी का भारत है, मोदी जी का भारत है, उनका विकास हुआ, इंडिया जिसको बोलते हैं ना वो।
चलिए ये बताएं कि आप इस तरह से पोस्टर बॉय बनकर आपका नाम सामने आया, आपकी फोटो सामने आई, क्या BJP ने कभी, RSS ने कभी आपको अप्रोच किया, आपसे बात की, पूछा कभी कि आप क्या करते हो, कहाँ पे हो, कैसे हो?
अरे मेरे भाई, इन्होंने तो मेरी तस्वीर पूरी है यूपी बिहार में इलेक्शन के टाइम पे बहुत यूज करते हैं, मुझे अभी मालूम पड़ा है कि यूपी बिहार के इलेक्शन में भी ये BJP वाले हैं हिंदुत्व के चेहरे के रूप में, लेकिन आज तक Gujarat का, अहमदाबाद का कोई BJP वाला, कोई RSS वाला, कोई बजरंग दल वाला, कोई विश्व हिंदू परिषद वाला एक दिन के लिए भी मेरे पास नहीं आया।
कौन यूज करता है?
और
बात का मलाल है आपको?
वो तो यही ना, क्योंकि मैंने जो तस्वीर दी थी ना, गोधरा में मरने वाला मेरा कोई रिश्तेदार नहीं था, बराबर है, राम भक्तों को जलाया गया था, ठीक है, फिर भी एक इंसान की तरह मैंने उनके प्रति मानवता दिखाई, समानता दिखाई। लेकिन आज तक गुजरात की सरकार, सरकार की ओर से कि हिंदू ठेकेदारों की कोई मुझे समानता मानवता दिखाने नहीं आया है।
2002 का जब अगर समय की बात की जाए तब आप जुड़े हुए थे इन संगठनों से।
नहीं, उसके पहले भी नहीं हूँ।
आ,
अरे भाई मेरा तीसों दिन चालू रहता है कि नहीं रहता है? हैं? क्योंकि रोज कमा के रोज खाता हूँ कि नहीं खाता हूँ? मेरा बाप मुझे कुछ देखे गया है तो मैं कहाँ से BJP में RSS में भर्ती होऊंगा मेरे भाई? वो तो सब पढ़े लिखों का खेल है, बड़े बड़े व्यापारियों का खेल है।
तो आप यहाँ पर बैठे हुए हैं, ये BJP के दफ्तर के बगल का जो इलाका है वो वो वाला इलाका है यहाँ पे। पर ये बताओ कि आ, जिस तरह से BJP के नेता जो हैं वो कहते हैं कि आ, Gujarat मॉडल ऑफ डेवलपमेंट की जो बात कहते हैं कि भाई Gujarat मॉडल ऑफ डेवलपमेंट यहाँ पर इसका इतना उत्थान हुआ, उसके बाद देश में लागू कर रहे हैं मोदी जी, उसके बारे में आपका क्या कहना है?
अब Gujarat मॉडल है ना, तो Gujarat मॉडल में देखो तीन चार लोगों की तो बात बाकी हो चुकी है, गरीबों की, दलितों की, मुस्लिमों की, इन सब की तो ये Gujarat मॉडल में से बात बाकी हो चुकी है। बाकी दूसरा जो विकास मॉडल बोलते हैं ना, वो बड़े बड़े लोगों का है, हमारा नहीं है। हमारा इलाका के बीस साल पहले के साथ ऐसा ही था ना, आज भी ऐसा ही है ना। क्या विकास हुआ है हमारा? पूछो इस इलाके का कौन सा विकास हुआ है?
महंगाई अभी आपको लगता है ज़्यादा बढ़ गई है, काफ़ी बेरोजगारी ज़्यादा हो गई है।
अरे भाई महंगाई बढ़ने की वजह से कहीं मेरे ने शादी नहीं करी है मेरे भाई।
शादी नहीं किया।
हाँ, महंगाई की वजह से कि क्या बीवी बच्चों को हम क्या खिलाएंगे इतने कम इनकम वाले धंधे में, समझे बात में? क्योंकि मैं दूसरे को इस तरह थोड़ा अलग टाइप का इंसान हूँ, ऐसा है।
तो आपके साथ में एक और चेहरा था जिनका भी पोस्टर बॉय के तौर पर नाम सामने आया, उनकी भी फोटो वायरल हुई, कुतुबुद्दीन की। आ, उनका रोता हुआ चेहरा था जबकि आपका एक आक्रामक चेहरे के तौर पर सामने आया था। क्या फिर उसके बाद आपकी कभी मुलाकात हुई उनसे, आपने कभी बात की उनसे?
अरे हमारी तो बहुत अच्छी दोस्ती है अभी, मेरे भाई से भी ज़्यादा रखते हो मुझे।
अच्छा, आप दोस्त
दो हज़ार नौ तक हमारा केस चला और दो हज़ार नौ में हमारा केस का जजमेंट आया, उसमें हमारे इलाके के एक भी मुसलमान ने मेरे खिलाफ गवाही देना कोर्ट में नहीं आया, तो कोर्ट ने हमें छोड़ दिया। फिर दो हज़ार बारह में हमारे इलाके के शाहपुर इलाके के एक मुस्लिम सामाजिक कार्यकर्ता, बराबर है, जो कुतुबुद्दीन अंसारी को भी जानते थे और मुझे भी बचपन से जानते कि अशोक यहाँ है, बराबर है, तो उन्होंने हमारी दोनों की मुलाकात कराई थी। उसके बाद में हमारी दोस्ती हुई और आज भी चल रही है।
चलिए एक आखिरी सवाल आपसे जानना चाहूँगा, आ, क्या Gujarat में 2022 में BJP फिर से आएगी या आपको लगता है कि परिवर्तन की एक लहर है जिसके चलते यहाँ पर आ, बदलाव देखा जाएगा?
देखिए हमारे यहाँ तो कोई ऐसी लहर दिखती है आपको? दिखती है कि कोई लहर है? कोई नहीं है। और ये जो सरकार बदलना या सरकार लाना वो मेरा अकेले का काम नहीं है। Gujarat की चार पाँच करोड़ की जो वोटर है वो फैसला करेगी कि किसको लाना है, इसको हटाना है या आप, आप वाले को लाना है, वो Gujarat की जनता फैसला करेगी। ऐसा है, मेरे अकेले पर सरकार नहीं बनती है।
तो सैंतालीस साल के Ashok Parmar हैं जो कि Gujarat में 2002 के जो दंगे हुए उसमें एक पोस्टर बॉय की तरह उभर कर सामने आए थे, पर इनका कहना है कि 20 साल बीत गए हैं और इनकी गुर्बत जो है वो ख़त्म नहीं हुई है। यहाँ तक कि इन्होंने शादी तक नहीं की है, क्योंकि इनका मानना है कि बच्चे बीवियों को बीवी को पालने के लिए इनके पास उस तरह के जो रिसोर्स हैं वो नहीं है। और इनका कहना है कि Gujarat में जिस तरह से जो विकास की बात कही जाती है वो नहीं दिखता है। कैमरा पर्सन निखिल शर्मा के साथ देव अंकुर वधावन, अहमदाबाद, Aaj Tak.